आज मटन करी के एक बहुत मज़िदार रेसिपी शेयर करूंगी अगर आप बैचलर है या फिर किचन में नए है तो ये परफेक्ट रेसिपी है आपके लिए लेकिन अगर आप मटन की बहुत सारी डीशिश बना लेते है तब भी एक बार इस करी को जरूर ट्राय करके देखे इस करी को खा के आपको जरूर मज़ा आएगा सबसे पहले तो यहाँ पर एक ऐसा प्रेशर कूकर लेंगे बहुत ज़्यादा बरतनों को यूज नहीं करेंगे इसी कूकर को यूज करके करी हम रेडी करेंगे इसमें डालते है कूकिंग ओइल ओइल को हलका सा गरम होने की बादे है तेज पत्ता ओईल को बहुत ज़ादा गरम नहीं करेंगी नहीं तो मसाले उचलने लगते हैं यहाँ पे कुछ खड़े मसाले इसमें बस यह बड़ी इलाइची है इसे हलका सा खोल के हमने इसमें आड़ करना है इसमें से अगर कोई मसाला आपके पास ना हो तो उसे स्किप कर दे लेकिन इसमें हरी इलाइची और बड़ी इलाइची ज़रूर से अड़ करें क्योंकि इसका बहुत अच्छा स्वाद निकलता है इसके अंदर नेक्स डालते हैं सूखे नारियल के चाप नारियल को हलका सा गुल्डन होने की बाद इसमें अड़ करते हैं प्यास प्यास को अपने रफली काट लेना है तो यहाँ पर मैंने अच्छा टेस्ट आएगा इसकरी के अंदर धने को हलका सा चलाने की बाद यहाँ पर सारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं तो इसी स्टेज में हम गयास को आफ करेंगे और इसमें डालते हैं अब कुछ सूखे मसाले, सबसे पहले वन पिंच हल्दी, अपने टेस्के एकोर्डिंग रेड मिर्शी पाउडर, यहाँ पे कलर के लिए आप कश्मीरी रेड मिर्शी पाउडर का यूज़ कर सकते हैं, नेक्स डालते हैं अपने टेस्के एकोर्डिंग नमक, कसूरी मेथी, 1 टेबल स्कून, 1 चोटा चमच जीरा पाउडर, 1 चोटा चमच धनिया पाउडर, और आधा टेबल स्कून, जिंजर गार्लिक पेस्ट और 1 चोटा चमच गरम मसाला, इन सारे मसालों को हमने अच्छे से मिक्स करते हुए, अच्छे से भून लेना है, क्यो सौंधी खुश्पू आने लगे, इसका मतलब है आपका मसाला बहुत अच्छे से भून चुका है, अब इसे निकाल लेंगे, और इसे हमने ग्राइन करना है, लेकिर उसके पहले हमने इसे ठंडा करना है, तो डिरेकली मिक्सर की जार में है, मैंने इसे निकाल लेंगे, वन पिंच हल्दी, वन पिंच सॉल्ट, अब इसमें डालेंगे मतन, नमक और हल्दी के साथ मतन को हमने बहुत ही अच्छे से फ्राइ कर लेना है, ग्यास की फ्रेंग तेज रखेंगे, और खुले में ही इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से फ्राइ कर लेंगे, मतन के अंदर से हलका सा पानी रिलीज होता है, तो उसे भी हमने सुखाना है, और इसे अच्छे से फ्राइ करना है, अब ग्यास की फ्रेंगे, और तब तक चलते हैं मसाले की और, मसाला हमारा अच्छे से थंडा हो चुका है, इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून दही, औ मसाला पीस के तयार हो चुका है, अगर आपके पास दही ना हो, तो आप एक बड़े टमाटर को मसाला भूनते वक्त ही काट के डाल दे, ताक कि आपकी ग्रेवी का टेक्चर बहुत ही स्मूध आए, ये देखिए इसका टेक्चर कितना सॉफ्ट आ चुका है, अब चलते हैं मतन की और, तो मतन भी अच्छे से फ्राइ हो चुका है, ये बनाया हुआ मसाला हम इसके उपर डाल लेंगे, और इसे अच्छे से मिलाएंगे, अब ग्यास की फ्लेम को तेज करेंगे, और मसाले के साथ मतन को हम अच्छे से फ्राइ कर लेंगे, यहाँ पे मतन और मसाला दो उनों ही चीजे हमने पहले फ्राइ करके ली थी इसलिए इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता दो से तीन मीट के अंदर मसाले के अंदर से तेल रिलीज होना स्टार्ट हो जाता है और जैसे ही आपको ऐसे पैन में तील नजर आने लगे इसी स्टेज में हम इसमें आड़ आना है एक बार इसे चलाते हैं अब यहां पर जितनी ग्रेवी पसंद करते हैं उतना पानी यहां पर डाल ले तो यहां पर और से देड़ कप पानी मैंने इसमें आड़ कर लिया यहां पर 20 क्राम मटन के लिए मैंने यहां पर 2 कप पानी को आड़ कर लिया है इसमें डालते यह कत्री होई हरी मिर्चे यह बिल्कुल ऑप्शनल है बट एक बर आप जरूर इसे डाल के देखे इसका बहुत अच्छा स्वाद निकलता है करी के अंदर करी में जैसे बॉइल आना स्टार्ट हो जाए तो हम कुकर को बन कर लेंगे कुकर में एक स्टी लगने के बाद गयास के फ्लेम को लोग कर देंगे और धीमे आज में कुकर के हमने तीन से चार स्टीया लेनी है या फिर धीमे आज में कुकर को आप 10-15 मिट के लिए पका ले 10-15 मिनिट पकाने के बाद कुकर ने अपना प्रेशर रिलीज कर लिया है तो इसे खोलते हैं और ये देखिए बहुती बढ़िया मटन करी हमारी तयार है इसे चला के एक बार आपको दिखाती हूँ उपर से डालेंगे कुछ कतरी हुए मिर्चे और धनीय के पत्ते इसे एक बार अच्छे से मिलाएंगे और ये करी हमारी तयार है मटन की बहुती सौंधी कुछ बोहाने लगी है मटन अच्छे से गल चुका है और ये बढ़िया लाजवाब करी हमारी तयार है तो ये वन पॉर्ट रेसिपी आपको जरा भी हेलफुल लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें और ऐसे सारी मज़ेदार नौन मेज रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें